Hello beautiful people, welcome to Lucknow Locals. आज हम बात करने वाले हैं cast iron की कढ़ाई की। अगर आप अपने लिए अपने डोमेस्टिक किचन के लिए cast iron की कढ़ाई लेना चाहते हैं तो यहाँ पे ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्प करेगा। और साथ ही साथ एक बहुत ही किफ़ायती रेंज में, कह सकते हैं इकोनॉमिकल रेंज में, जो cast iron kadai all over India के लिए अवेलेबल है वो आपको आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं। ब्रांड के बारे में काफ़ी लोग जानते भी होंगे। Highkind ब्रांड एक ऐसा ब्रांड है जो कि cast iron के एक standard quality all over India आपको डिलीवर कराता है। और साथ ही साथ इसका हम तवा और अप्पे पैन तो पहले अनबॉक्स कर चुके हैं, जिसकी काफ़ी ज़्यादा आप लोगों ने पसंद किया था और डिमांड भी आ रही थी कि हम कढ़ाई को ज़रूर अनबॉक्स करें, क्योंकि ये एक ऐसा यूटेंसिल होता है जिसमें हम ज़्यादा से ज़्यादा रेसिपीज़ बना सकते हैं। तो आज हम अनबॉक्स करने जा रहे हैं Highkind का Pre Seasoned Cast Iron Kadhai. इसके साइज, शेप, डिज़ाइन के बारे में डिटेल में बताएंगे और फिर आपको बताएंगे कि आप इसको कहां से और कैसे खरीद सकते हैं। तो यहां पे अगर हम इसके बॉक्स की बात करते हैं तो पैकेजिंग ठीक ठाक देते हैं ये लोग, जिसकी वजह से अंदर की कढ़ाई जो होती है बिल्कुल सेफ रहती है और आसानी से बिल्कुल अच्छे कंडीशन में आपको डिलीवर हो सके। तो यहाँ पे यहाँ पे ये इसकी एमआरपी दी हुई है 10.25 Inch. 10.25 Inch का Diameter दिया है, जिसको अभी हम अनबॉक्स करके आपको दिखाते हैं। हालांकि 10.25 को अगर हम लोग सेंटीमीटर में बोले तो 26 सेंटीमीटर की कढ़ाई है ये। ज़रा इसको निकाल लेते हैं, थोड़ा हैवी होता है ये, तो ज़रा सा इसको निकाल लेते हैं, फिर आपको इसके बारे में डिटेल में बताते हैं। तो यहाँ पे ज़रा बॉक्स को एक बार रीपैकिंग कर लेते हैं, जिससे आप लोगों के लिए आसान रहे इसके ऊपर रख के दिखाने के लिए। तो कढ़ाई का जो डिज़ाइन और शेप दिया हुआ है मुझे काफ़ी पसंद है और काफ़ी ज़्यादा सिमिलर हो जाता है इंडिया के टॉप ब्रांड्स को कॉम्पीट करने में। अब यहाँ पे यह है कि ये भी काफ़ी हद तक आप काफ़ी लोग जानते हैं और यूज़ भी कर रहे होंगे, क्योंकि आप ही लोग की रिकमेंडेशंस आई थी। अब Highkind के यहाँ पे ये मिल जाता है, जिसमें ये पूरी आपको प्रिकॉशंस बता देते हैं कि किस तरीके से यूज़ करना है। इसके बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे, इसको साइड में रख देंगे। सबसे पहले दिखा देंगे अनबॉक्स करके। पैकेजिंग बहुत ही बेहतर दी हुई है, बबल रैप के साथ दिया हुआ है, जिसमें आप का कहीं से भी कढ़ाई में प्रॉब्लम ना आए। अब यहाँ पे ये cast iron की कढ़ाई जो है वो 26 सेंटीमीटर की है। 26 सेंटीमीटर का Diameter जो दिया हुआ है वो आपको कोई भी सब्जी या कोई भी वेजिटेबल या रेसिपी आप बना रहे हैं उसको चलाना आसान होता है। तो सबसे पहले इस इसकी डिटेलिंग दिखाना बहुत ज़रूरी है। तो अंदर का जो जो सरफेस आपको इसमें मिलता है वो आपको मिल जाता है super smooth surface. Smooth surface होने का रीज़न ये होता है कि रेगुलर बेसिस पे आप इसकी सीजनिंग आसान से कर सकते हैं और साथ ही साथ कहीं भी आपकी डेंटिंग ना होने की वजह से इसको वॉश करना आसान है और किसी भी तरीके का फूड मटेरियल इसमें लगता नहीं है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना होता है। और साथ ही साथ अगर हम गेज की बात करते हैं तो अच्छी खासी थिकनेस के साथ आता है। अच्छा, एक चीज़ और बहुत अच्छी है कि अगर थिकनेस बहुत अच्छी होती है तो आपका काफ़ी देर तक इसमें हीट रिटेन रखता है।
तो काफ़ी रेसिपीज़ ऐसी होती हैं जो थोड़ा सा टाइम टेकिंग होती हैं, उसमें सीयरिंग की ज़रूरत होती है, तो उसके लिए भी ये कढ़ाई बहुत अच्छी होती है। एक चीज़ और मैं बता देता हूँ, काफ़ी ज़्यादा इसमें हेल्थ बेनिफिट्स भी आते हैं। अगर आप cast iron की कढ़ाई आपके घर में नहीं है या एक समय पहले यूज़ की जाती थी, तो आज वही समय है कि आपको एक ना एक cast iron की बेहतर कढ़ाई आपके घर में होनी चाहिए, जिससे काफ़ी हद तक आप अच्छे अच्छे कह सकते हैं रेसिपीज़ इसमें बना सकें। अब रेसिपीज़ कौन-कौन सी इसमें बना सकते हैं इसके बारे में भी डिटेल में बताएंगे, बट उससे पहले कढ़ाई को डिटेल में आपको दिखा देते हैं। तो पहले ध्यान से देखिएगा इसका इनर सरफेस। इनर सरफेस जैसे कि मैं आपको बता भी रहा हूँ कि काफ़ी ज़्यादा स्मूथ सरफेस है और ये जो ब्राउनिश फिनिश, गोल्डनिश फिनिश आ रही है, ये सीजनिंग की होती है। जो नेचुरल ऑयल कंपनी क्या करती है, नेचुरल ऑयल से इसको प्रॉपर तरीके से सीजन कर देती है, जिसकी वजह से इसमें रस्टिंग नहीं लगती है। और साथ ही साथ जब भी आप इसमें कुकिंग करेंगे तो कुकिंग में इस चीज़ का ध्यान दीजिएगा कि आपको भी थोड़ी बहुत ऑयल की कोटिंग लगा के रखनी होती है। नहीं भी रखते हैं तो ये है कि आपको बार बार ये होता है कि ऑयल के साथ यूज़ करना पड़ता है, बट अगर आप कोटिंग लगा के रखते हैं तो आपको बिल्कुल लेस ऑयल में और बहुत ही बेहतरीन कुकिंग मिलेगी। और अगर cast iron में कोई भी यूटेंसिल अगर आप यूज़ भी करते हैं तो उसमें सीजनिंग की ज़रूरत होती है। अब यहाँ पे अगर हम हैंडल की बात करते हैं तो हैंडल में आपको ये समझिए थ्री टू फोर फिंगर्स आप इसमें लगा के इसको रिमूव कर सकते हैं, बट ये हैंडल जो होते हैं स्टे कूल नहीं होते हैं। हैंडल की क्वालिटी की बात करते हैं तो प्रॉपर वही सेम थिकनेस के साथ आपको दिया हुआ है। फिनिशिंग जो दी हुई है बहुत ही लाजवाब है और यहाँ पे साइड हैंडल्स भी बहुत अच्छी तरीके से आर्गोनॉमिकली दिए हुए हैं और कहीं भी ऐसा नहीं है कि आप, मुझे नहीं लगता कि कहीं भी इन्होंने फिनिशिंग कॉम्प्रोमाइज़ करी है। फिनिशिंग ही सबसे ज़्यादा ज़रूरी होती है क्योंकि cast iron के जितने यूटेंसिल होते हैं वो सिंगल तरीके से मोल्ड किए जाते हैं, ये प्रॉपरली सिंगल मोल्डेड होते हैं। तो अगर कहीं भी ज़रा सी डेंटिंग रह गई तो ये समझ के चलिए उसको सही करना बहुत डिफिकल्ट होता है और वो अनहाइजीनिक भी होता है। तो हमेशा ध्यान दीजिए कि अगर cast iron में सबसे पहले अगर आप ले रहे हैं किसी भी क्वालिटी का तो ये दो तीन चीज़ें आप याद रखेंगे तो आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। सबसे पहले कोई भी cast iron ले रहे हैं उसमें देख लीजिए इनर सरफेस थोड़ा सा स्मूथ होना चाहिए। साथ ही साथ ऐसा भी बिल्कुल स्मूथ तो नहीं कह सकते हैं, बट इतना स्मूथ होना चाहिए कि कोई भी खाने का पार्टिकल या कोई भी फूड मटेरियल उसमें फंसे ना और ईजिली आप क्लीन कर सकें। दूसरा रीज़न ये भी होता है कि इसमें ईजिली आप कोई भी ऑयल की कोटिंग लगा के रख सकें। और साथ ही साथ काफ़ी हद तक देखा गया है कि अंदर का सरफेस अगर स्मूथ है तो ये समझ के चलिए कि आधी चीज़ें तो यहीं पे सॉल्व हो जाती हैं, बट यहाँ पे हैंडल के साइड में अगर डेंटिंग नहीं होती है तो वो भी आपको क्लीन करने में बड़ा आसान रहेगी। और नीचे की तरफ जो होती है वो ज़्यादातर आपको रफ फिनिशिंग ही मिलेगी, तो रफ फिनिशिंग का इतना प्रॉब्लम नहीं होता है क्योंकि नीचे की तरफ से आपको कोई कुकिंग नहीं करनी है। एक चीज़ और होती है, अगर थिकनेस अच्छी होगी तो आपकी काफ़ी देर तक हीट इसमें रिटेन रहेगी। एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ता है इसमें, और कभी भी अगर आप इसको कढ़ाई को आप अपने गैस स्टोव में चढ़ाते हैं तो ये हैंडल जो होता है गर्म हो जाते हैं, तो हमेशा इसको क्लोथ के सहारे ही उठाइएगा, ये स्टे कूल हैंडल्स नहीं होते हैं। और अभी रिसेंट में काफ़ी कंपनियां इंप्रूव भी कर रही हैं, सिलिकॉन हैंडल्स दे रही हैं, बट इतना कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता है। अगर आप नॉर्मल अपने क्लॉथ से उठा के रख रहे हैं बस उतना ही यूज़ है, उसके आगे का कोई यूज़ नहीं होता है। और cast iron में कौन से कह सकते हैं रेसिपीज़ हम बना सकते हैं। देखिए बीट रूट का हलवा बहुत अच्छा बनता है इसमें और प्लस वुमेन हेल्थ के लिए बहुत अच्छा होता है। तो बीट रूट का हलवा इसमें आप बना सकते हैं, चने की दाल को रीहीट कर सकते हैं, तड़का लगा सकते हैं उसमें, और भी ऐसे बहुत सारे कह सकते हैं रेसिपीज़ हैं जो आप इसमें बना सकते हैं और जो आपकी हेल्थ को डायरेक्ट इंपैक्ट करेगा। और साथ ही साथ काफ़ी रेसिपीज़ आप भी जानते होंगे कि जो आप रेगुलर बेसिस में आयरन में बनाते हैं, तो इसमें क्या होता है, कास्ट आयरन का ट्रेंड क्यों है इतना, ये हाई काइंड और इन सब का इतना ट्रेंड इसलिए आ जाता है क्योंकि हाई काइंड या और भी जितने ब्रांड्स हैं वो कास्ट आयरन इसलिए भी प्रमोट करते हैं क्योंकि इसमें डायरेक्टली इंपैक्ट होता है, जैसे कि चिल्ड्रंस हो गई और वुमेंस की हेल्थ को लेके। काफ़ी लोग जैसे हीमोग्लोबिन या और भी चीज़ें एनीमिक होते हैं, उसमें कहा भी जाता है कि कास्ट आयरन की कढ़ाई में, आयरन की कढ़ाई में जब भी बनाते हैं तो वो प्रॉब्लम्स धीरे धीरे करके कम होने लगती है। तो और रिसेंट की बात ये भी देखी गई है कि हमेशा से कास्ट आयरन की कढ़ाई में खाना जितना भी बनाया जाता था हमेशा हेल्दी फूड बनता है। और कास्ट आयरन की कढ़ाई में जैसे कि भिंडी की सब्जी बनाते हैं या ऐसी कोई भी सब्जी आप बनाते हैं तो उसका एक अलग ही टेस्ट और अलग ही टेक्सचर आता है जो कि काफ़ी जगह पसंद किया गया है। तो यहाँ पर अगर आप कास्ट आयरन की कढ़ाई कम रेट में लेना चाहते हैं, किफ़ायती रेट में और बेहतर क्वालिटी लेना चाहते हैं, तो मेरे को लगा कि ये बहुत ही अच्छा ब्रांड है जो आपको कम रेट में एक बेहतर क्वालिटी दे सकता है। अब इसको आप कहाँ से और कैसे यूज़, कहाँ से ख़रीद सकते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है। अब ये वाला जो कढ़ाई है, मैंने देखा काफ़ी कंपनी से कंपेयर किया, एक आध कंपनी है जो बिल्कुल लगभग सिमिलर क्वालिटी का प्रोडक्ट देती हैं बट उनका रेट रेट हाई है। अगर हम हाई काइंड की बात करते हैं तो हाई काइंड ने आपको बहुत ही कम रेट में इतनी बेहतरीन कढ़ाई दी हुई है जिसको आप डायरेक्टली परचेज कर सकते हैं। हमारे इस वीडियो के नीचे आपको डिस्काउंटेड लिंक दिया हुआ है जिसको आप जाके वहीं से ही देख सकते हैं और जब आप प्राइस देखेंगे आप खुद रहेंगे कि इतने अच्छे रेट पे आपको बहुत ही अच्छी फिनिशिंग की कढ़ाई मिल रही है। और भी अगर डिटेल के बारे में बताते हैं, एक बार फिर से मैं बता देता हूँ, जो Diameter दिया है 26 सेंटीमीटर का दिया है, लीटर लगभग बता सकता हूँ ढाई लीटर के आसपास की कढ़ाई है, थोड़ा सा ज़्यादा भी हो सकता है। और साथ ही साथ ये आपके गैस स्टोव में कंपैटिबल है और इंडक्शन में भी, किसी किसी इंडक्शन में भी ये चल सकती है, बट मैं इंडक्शन कंपैटिबल इसलिए नहीं कहूँगा कि उसके लिए थोड़ा सा सरफेस और अगर चौड़ा होता। हालांकि ये ज़्यादा बेहतर है क्योंकि इसमें कम ऑयल में ज़्यादा बेहतर तरीके से पूड़ियाँ निकाल सकते हैं, कुकिंग कर सकते हैं, तो ये चीज़ बहुत अच्छी दी हुई है। तो एक बार फिर से डिटेल में कढ़ाई देख लीजिए जिससे आपको आइडिया लग जाए कि आपको कढ़ाई ये लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए। तो यहाँ पे मैंने आपको बता दिया था कि ये देखिए इस तरीके से ये प्रॉपर आपको कढ़ाई का शेप मिलेगा। कढ़ाई का अगर डिटेल शेप देखना है तो ये शेप है डिटेल में जो आप आराम से देख सकते हैं और ये आपके लिए बहुत ही अच्छी, आपके घर के किचन के लिए अच्छी हो सकती है। अब इसको लेने के लिए आप बस लिंक में जाके इसकी प्राइसिंग देख सकते हैं। हालांकि जो एमआरपी है वो ट्वेंटी वन के आसपास की है। एग्जैक्टली अभी की बता देता हूँ, बट एक बार फिर से बता रहा हूँ, मैं एमआरपी बहुत ज़्यादा इसलिए भी नहीं बताता हूँ क्योंकि फ्लक्चुएट होती रहती है। ये इसकी एमआरपी है, बट जो डिस्काउंटेड प्राइस है वो इतना लाजवाब है कि आप तुरंत इसको ऑर्डर कर देंगे, मुझे पता है। और इसीलिए आज जल्दी से जल्दी मैंने कोशिश किया है कि आपके लिए इस कढ़ाई का रिव्यू लेकर आ जाऊँ। अगर और भी डिटेल की जानकारी चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। इसके कॉम्पिटेटिव ब्रांड्स के बारे में जानना चाहते हैं तो उसके बारे में भी हम आपको डिटेल में बता देंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो हमारी वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे इस टाइप के हेल्दी यूटेंसिल्स हम लाते रहते हैं। और इसी के साथ साथ अभी हाई काइंड की बात करते हैं तो यहाँ पे इसका रोटी तवा हम रिव्यू कर चुके हैं और साथ ही साथ बहुत अच्छे प्राइसिंग में है, जिसका लिंक भी हम आपको दे देंगे अगर आप रोटी पराठा तवा लेना चाहते हैं। और अप्पे पैन अगर आज भी आप नॉनस्टिक का यूज़ करते हैं तो समय आ गया है नॉनस्टिक बदलने का, और यहाँ पे ले लीजिएगा अप्पे पैन 12 कैविटीज़ का, ये भी बहुत अच्छे ऑफर्स में चल रहा है हाई काइंड ब्रांड का। और इसके कॉम्पिटेटिव ब्रांड्स भी मैं आपको दे दूंगा, जिससे आपके लिए एक्सप्लोर करना आसान रहेगा और साथ ही साथ कौन सी क्वालिटी बेहतर है उसके बारे में भी डिटेल में जानकारी मिल जाएगी। तो इसीलिए ध्यान रखना पड़ता है कि जो भी किफ़ायती रेंज में ऑल ओवर इंडिया में आप ले सकते हैं, वही कोशिश करते हैं कि आपको ब्रांड लेकर आए। Thank you so much, keep supporting us.